अगर आप लोग भी 2024 का बेस्ट APS ID डूंड रहे हैं आप लोग 24 में BESP में काम करने के लिए बेस्ट APS ID डूट रहे हैं तो आप लोग सही वीडियो पे क्लिक कें क्योंकि आज के इस वीडियो में हम सभी APS कमपनियों का राज खोलने वाले हैं आपके लिए कौन सा APS ID बेस्ट होगा और कोई भी APS ID लेने से पहले आपको कीन कीन चीजों का ध्यान रखना है ये सभी चीजों के बारे में भी बताएंगे और कहां से आपको ID मिलेगा बेस्ट APS ID इन सभी चीजों के बारे में अभी हम लोग बात करने वाले हैं तो अभी तक आप लोग इस वीडियो को लाइक किजिए आभी क्या भी लाइक किजिए इस वीडियो को चैनल को संस्क्राइब करके अपना भाय को सपोर्ट करें क्योंकि आपका एक संस्क्राइब बहुत जादा मोटिवेट करता है इसी तरह का वीडियो बना के लाते रहने के लिए तो जैसे कि हम लोग बात कर लेते हैं कि 2024 में कौन सा APS company CSP ID आपके लिए best रहने वाला है तो हम आपको बता देना चाहेंगे कि कोई भी company का CSP या APS ID लीजिए उसके बारे में आप पूरा पता कर लीजिए कि वो कैसा company है उसका background में वो क्या करता है क्या नहीं करता है आपको कमिशन के लालच में आगे चलके आपको बहुत ही नुकसान होने वाला है तो इसके लिए आपको commission पर नहीं जाना है कि कौन सा company में कितना ज्यादा commission मिला है आपको commission नहीं देखना है, service देखना है, service अच्छा मिल रहा है, customer support अच्छा है RVI से register है, NPCI से register है यह सब अगर आप चीज देख लेते हैं तो आपके साथ fraud होने वाला नहीं है आपको अभी हम बताने वाले हैं कि आपको कौन कौन सा CSP या APS ID लेना चाहिए तो हम आपको जो है कि अभी बताने वाले हैं करी 5 APS company के बारे में 5 APS company को बताने वाले हैं आपको और इसमें से आपको हम 2-3 ऐसा APS company बताएंगे आपको जिसमें कि आप अकाउंट भी ओपनिंग कर सकेंगे फूल के वाईसी के साथ वह भी अपने mobile phone से जीरो बालेंस अकाउंट ओपन कर सकते हैं फूल के वाईसी के साथ और इसमें एक ऐसा APS ID है जिसमें कि आपको मिलेगा तीन बैंकों का APS आधार भी मिलेगा आपको इसमें दो बैंकों का आपको हम इसी चीजों के बारे में भी बताने बाले हैं तो आपको कुछ समझवें नहीं आएगा तो नंबर वन पर आपको आज आता है रोइनेट सल्यूशन में अगर आप काम करते हैं तो आप बहुत ही लगकी है अगर आपको अभी तरह आपके आपके रोइनेट सल्यूशन का आईडी नहीं है ताब भी आप सल्यूशन का आईडी लीजे तो कुछ इसमें जो है कि आपको तीन बैंक का APS मिलेगा यस बैंक, आइसी बैंक, एनेस डियल बैंक, आधार भी आपको दो तरह कर इसमें मिलने वाई इसका कस्टमर सपोर्ट भी सही है, आरवी आई से, नपी सियाई से सबसे ही रजिस्टर है, यह ओल्ड कमपनी है, जिसमें आप ट्रस्ट कर सकते हैं, और इसका आईडी लेने में जराष अभी सोचना नहीं, इसका आईडी आप ले ही लिजए, आपको अगर इसकाष रिजिए आपको आईडी लेना है, तो इसे बीसे बे आपको कम प्राइज में प्रवाइड करने बाले है आईडी तो वाटसटाप नमबर पर एक बार हमसे जरूर कॉंटेविट सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आपलीकेशन में भी और वेबसाइट पे भी आप लोग अगर सब कुछ मिलने वाला है और इसका कस्टमर सपोर्ट वगेरा भी सब कुछ सही है आपको अगर आईडी लेना है तो इसक्रीन पर आपको वर्ट्सम नमबर सो का उस पर कॉंटेक्ट करना है और अगर बात कर लिया जाए तीसरा कंपनी के बारे में तो तीसरा आजाता हम लोगों का बिजनेट का बिजने लेने में सोचना नहीं है और अगर बात कर लिये का लिए बारे में तो तीसरा कंपनी में हम लोग का यह है यह है EGPK भी आप लोग ID ले सकते हैं EGPK भी ID लेने के लिए आपको सोचना नहीं है EGPK जो ID है वो भी RVI से और NPCI सब सब जगा से रजिस्टर है Certified ID है, GST वगेरा सब कोछ है उसके पार तो आप भी ID आप ले सकते हैं उसमें भी आप एकाउंट ओपेन कर सकते हैं Customer support भी उसका सही है और उसका ID में लेने में भी आपको सोचना नहीं है EGPK ID लेने के लिए WhatsApp नमबर जो दिख़ा उस पर कॉंटक्ट करके आप हमसे EGPK भी ID ले सकते हैं और और बात कर लिया जाए तो फीनो का आप ID ले सकते हैं और Spice Money का ID यह सारा ID आप लोगों के लिए बेस्ट होने वाला है यह NPCI से सब जगह से रेजिस्टर है तो यह ID लेने के लिए आपको कुछ भी सोचनी की जरत नहीं है तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्ट वीडियो में आसा करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को संस्क्राइब करना ना बोले जैहिन जै भारत